Saadat Hasan Manto, Urdu के मशहूर अफसाना निगार, Pakistan बनने के बाद जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ के हालात को देखकर उन्होंने ये मजमून लिखा। ज़रा पहचानने की कोशिश कीजिए कि ये मजमून कहीं आज के दौर के लिए तो नहीं। मजमून लंबा है मगर कुछ इसके हिस्से सुनिए। Allah का बड़ा फजल है, Allah का बड़ा फजल है साहिबान। एक वो ज़माना जहालत था कि जगह जगह कचहरियाँ थीं, हाई कोर्टें थीं, थाने थे, चौकियाँ थीं, जेल खाने थे कैदियों से भरे हुए, क्लब थे जिनमें जुआ चलता था, शराब उड़ती थी, नाच घर थे, सिनेमा थे, आर्ट गैलरियाँ थीं और क्या क्या खुराफात न थी। अब तो Allah का फजल है साहिबान, कोई शायर देखने में नहीं आता, ना मौसीकार। ला हौल वला कुव्वत। ये मौसीकी भी एक लानतों की लानत थी। यानी आखिर गाना भी इंसानों का काम है। तंबूरा लिए बैठे और गला फाड़ रहे हैं साहब, क्या गा रहे हैं? दरबारी कानड़ा, मालकौस, मियाँ के तोड़ी, अडाना, न जाने क्या क्या बकवास। कोई इनसे पूछे कि जनाब आखिर इन राग रागनियों से इंसानियत को क्या फ़ायदा पहुंचता है? आप कोई ऐसा काम कीजिए जिससे आपके आक़िबत संवरे, आपको कुछ सवाब पहुंचे और कब्र का अजाब कम हो। Allah का बड़ा फजल है साहिबान, मौसीकी के अलावा और जितनी लानतें थीं इनका अब नामो निशान तक नहीं, और खुदा ने चाहा तो आहिस्ता आहिस्ता ये ज़िंदगी की लानत भी दूर हो जाएगी। मैंने शायर का जिक्र किया था, अजीब और गरीब चीज़ थी ये भी। खुदा का ख्याल ना आ सके न रसूल की फ़िक्र, बस माशूकों के पीछे लगे हुए हैं। कोई रिहाना के गीत गा रहा है, कोई सलमा के। ला हौल वला कुव्वत। जुल्फ़ों की तारीफ हो रही है, कभी गालों की, वसल के ख्वाब देखे जा रहे हैं। कितने गंदे ख्यालात के थे ये लोग, हाय औरत वाय औरत। लेकिन अब Allah का बड़ा फजल है साहिबान, अव्वल तो औरतें ही कम हो गई हैं और जो हैं पड़ी घर की चार दीवारी में महफूज हैं। जब से ये खित्ता ज़मीन शायरों के वजूद से पाक हुआ है, फ़ज़ा बिल्कुल साफ और शफाफ हो गई है। मैंने आपको बताया नहीं, शायरी के आखिरी दौर में कुछ ऐसे शायर भी पैदा हो गए थे जो माशूकों के बजाय मजदूरों पे शेर कहते थे, जुल्फ़ों और आरिज़ों की जगह हथौड़ों और दरातियों की तारीफ करते थे। Allah का बड़ा फजल है साहिबान कि इन मजदूरों से निजात मिली। कमबख्त इनकलाब चाहते थे, सुना आपने, तख्ता पलटना चाहते थे हुकूमत का, निज़ाम माशरत का, सरमायादारी का और नऊज़ बिल्लाह मज़हब का। Allah का बड़ा फजल है कि इन शैतानों से हम इंसानों को निजात मिली।
अवाम बहुत गुमराह हो गए थे, अपने हुकूक का नाजायज़ मुतालबा करने लगे थे, झंडे हाथ में लेकर लादीनी की हुकूमत कायम करना चाहते थे। खुदा का शुक्र है कि अब इनमें से एक भी हमारे दरमियान मौजूद नहीं, और लाख लाख शुक्र है परवरदिगार का कि अब हम पर मुल्लाओं की हुकूमत है और हर जुमेरात हम इनकी हलवे से ज़ियाफ़त करते हैं। मुसव्वरी भी कुछ कम लानत नहीं थी, तस्वीरें बनती थीं, बरहना नीम बरहना। मुसव्विर अपनी पूरी कुव्वत तसव्वुर हुस्न की तख्लीक में सर्फ कर देते थे, लेकिन यह कुफ्र था। तख्लीक सिर्फ खुदा का काम है, इसके बंदों का नहीं। और फिर हुस्न की तख्लीक, ये तो गुनाह कबीरा था। Allah का बड़ा फजल है कि अब हमारे दरमियान आज एक भी मुसव्विर मौजूद नहीं। जो थे उनकी उंगलियां कलम कर दी गईं ताकि वो अपनी शैतानी हरकत से बाज रहें। अब ये आलम है कि इस सरज़मीन पर आपको एक सीधी लकीर भी कहीं देखने में नहीं मिलेगी। एक ऐसा आदमी मौजूद नहीं जो गुरूब आफताब के हसीन मंजर को देखकर उसे कागज़ या कपड़े पर मुंतकिल करने का ख्याल अपने दिल और दिमाग पर लाए। सच पूछिए तो अब वो खौफनाक हिस्स ही मिट चुकी है जिसे तलब हुस्न कहते हैं। तख्लीक हुस्न की तो बात ही अलग रही। नंगी औरतों की तस्वीरें बनाई जाती थीं, नंगी औरतों के मुजस्समे तराशे जाते थे। इसी पर मौकूफ़ नहीं, इनको बड़े प्यार से अजायब खानों में सजाया जाता था। इनके बनाने वालों को इनाम व इकराम दिए जाते थे। जी हाँ, इनाम व इकराम। Allah का बड़ा फजल है कि अब ऐसा कोई अजायब खाना ही मौजूद नहीं जहाँ नंगी तस्वीरें या सिर्फ तस्वीरें जिन्हें आर्ट का नमूना कहा जाता था देखने में आए। ऐसे जितने अजायब खाने थे इनको फ़ौरन ही ढा दिया गया और मलबा दरियाओं में डाल दिया गया ताकि इनका नामो निशान तक बाकी ना रहे। उरियानी की वबा सिर्फ तस्वीरों और मुजस्सिमों ही तक महदूद ना थी, शेरों और अफसानों में भी फैली हुई थी। वो गज़ल और वो अफसाना बहुत कामयाब मुतसव्वुर किया जाता था जिसमें औरत और मर्द के जिस्मानी रिश्ते पर बहस की गई हो। किस कदर मरीज़ाना ज़हनियत के थे वो लोग। रूहानियत के बारे में कभी सोचते ही नहीं थे, ज़मीन की बातें करते थे, ऊपर सात आसमान पड़े इसका इल्म ही नहीं था उनको। जिस्म की भूख का सोचते थे, रूह की भूख क्या होती है इनके फलक को भी इसका पता ना था। Allah का फजल है कि जिस्म की भूख अब बिल्कुल मिट चुकी है और Allah का फजल शामिल हाल रहा तो सिर्फ रूह ही रूह रह जाएगी और हम फ़ानी इंसानों का जिस्म सिरे से गायब ही हो जाएगा। हाँ साहब, मैंने आपको बताया नहीं, आखिर में अदब की एक बिल्कुल ही नई किस्म पैदा हो गई थी।
इस वक्त लोग कहते थे ये हकीकी अदब है, यानी जो कुछ हम देखते हैं बयान कर देते हैं। गज़ब खुदा का। गौर फरमाइए, अगर आपको इस वक्त खुदा न खास्ता छींक आ जाए तो मुझे क्या हक पहुंचता है कि मैं इस अफसोसनाक वाक़ये को कलम बंद करूं और फिर अदब के नाम से इसे दूसरों के सामने पेश कर दूं। अरे छींक आनी थी, आ गई, अब इस हादसे की तफसीलात में जाने की क्या ज़रूरत है। अव्वल तो ये बात समझ ही में नहीं आ सकती कि छींक के नफ्सियाती पहलू क्या हो सकते हैं। फरमाई हो सकते हैं। हर चीज़ इसी ज़ात पाक की तरफ से आती है और इसी तरफ वापस चली जाती है। Allah का बड़ा फजल है कि इस नाम नेहाद अदब और अदीबों का अब नामो निशान नहीं रहा। कोई रसाला छपता है न जरीदा, सहीफ़ा, नऊज़ बिल्लाह। इस ज़माने में लोगों की इतनी जुर्रत थी कि अपने ज़लील पर्चों को सहीफ़े कहते थे और ख़ुद को सहाफ़ी। अब तो साहब कोई अखबार भी नज़र नहीं आता। वो ज़माना था लोग बेकार होटलों और घरों में ये लंबे लंबे अखबार लिए घंटों बहस कर रहे हैं, कौन सी पार्टी बरसर इक़्तिदार होनी चाहिए, किस लीडर को वोट देने चाहिए, शहर की सफाई का इंतज़ाम ठीक नहीं है, आर्ट स्कूल खुलने चाहिए, औरतों के मसावी हुकूक का मुतालबा दुरुस्त है या नादुरुस्त, और खुदा मालूम क्या क्या खुराफात। Allah का फजल है कि हमारी दुनिया ऐसे हंगामों से पाक है। लोग खाते हैं, पीते हैं, Allah को याद करते हैं और सो जाते हैं, किसी की बुराई में ना अच्छाई में। साहिबान, मैं साइंस का जिक्र करना तो भूल ही गया, ये अदब की भी खाला थी। खुदा महफूज रखे इस बला से, नाउज़ बिल्लाह। इस फ़ानी दुनिया की जन्नत बनाने की फ़िक्र में थे। ये लोग खुद को साइंसदान कहते थे। मलऊन कहीं के, खुदा के मुकाबले में तख्लीक के दावे बांधते थे। हम मसनूई सूरज बनाएंगे जो रात को तमाम दुनिया रोशन करेगा, हम जब चाहेंगे बादलों से बारिश धो लिया करेंगे। ज़रा गौर फरमाइए, नमरूद की खुदाई थी जी, और क्या। सरतान जैसी लाइलाज और मोहलिक बीमारियों का इलाज ढूंढा जा रहा है, यानी मलकुल मौत के साथ पंजा लड़ाने की सही फरमाई जा रही है। एक साहब है, वो दूरबीन लिए बैठे और दावे कर रहे हैं वो चांद तक पहुंच जाएंगे। एक सरफिरे बोतलों और मर्तबानों में बच्चे पैदा कर रहे हैं। खुदा का खौफ ही नहीं इन बाजियों को। Allah का बड़ा फजल है कि ये सब शैतान हमारे दरमियान से उठ गए। अब चारों तरफ सुकून है, कोई हंगामा नहीं, कोई वारदात नहीं, कोई शायर नहीं, कोई मुसव्विर नहीं। ज़िंदगी यूं ही गुजर रही है जैसे गुजरी ही नहीं। कल्ब के लिए कितना इत्मीनानदेह चीज़ है कि लोग पैदा होते हैं, मर जाते हैं, किसी को कानों कान खबर ही नहीं होती।
जिंदगी से लेकर मौत तक एक बेआवाज साफ शफाफ धारा बहा चला जा रहा है। कोई भंवर है ना बुलबुला। लोग दोनों किनारों के साथ साथ ठंडी ठंडी रेत पर लंबी ताने सो रहे हैं। और क्यों साहिबान, क्या ये जी नहीं चाहता कि इसी तरह सोए रहें, हत्ता के जन्नत की दूध की नहरों के किनारे हमारी आंखें खुलें, ऊपर देखें तो अंगूर के खोशे झुक कर हमारे मुंह में आ जाएं और फिर सो जाएं।